हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका मेरे चैनल पे। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ बैक नेक डिज़ाइन शेयर करूंगी। सबसे पहले हम अपने लाइनिंग वाले पार्ट पे नाप लगाएंगे। तो देखिए, जो हमारे ब्लाउज़ की लंबाई है उससे आपको एक इंच बढ़ा के नाप लगाना है। फोर्टीन इंच हमारे ब्लाउज़ की लंबाई है तो हम फिफ्टीन इंच पे नाप लगाएंगे। मेज़रमेंट आप अपने अकॉर्डिंग लीजिए। यहाँ से देखिए, नीचे से लाइन ड्रॉ करके कपड़े को सीधा कर लेंगे। अब हम अपने शोल्डर का नाप लगाएंगे। शोल्डर हमने लिए है साढ़े छः इंच। आर्म होल भी हम लेंगे साढ़े छः इंच। दोनों पॉइंट को अच्छे से मिला लीजिए। अब देखिए, चेस्ट का फोर्थ पार्ट हम लगाएंगे। यहाँ से देखिए इस तरीके से यहाँ से हम चेस्ट का फोर्थ पार्ट लेंगे। टू इंच की एक्स्ट्रा मार्जिन लेंगे हम। इस तरीके से लाइन को मिला लेंगे। यहाँ से लाइन को सीधा कर लेना है। अब डेढ़ इंच पर हम अपने आर्म होल की गोलाई का नाप लगा लेंगे। अब हम अपने गले का नाप लगाएंगे। तो देखिए, जो गले की हम चौड़ाई ले रहे हैं वो साढ़े तीन इंच ले रहे हैं। यहाँ से हम गले की लंबाई लेंगे दस इंच पे और यहाँ से एक नाप और लगाना है दो इंच पे। हम अपना जो गला है वो बोट नेक के अकॉर्डिंग बना रहे हैं क्योंकि हम इसका फ्रंट पार्ट बोट नेक पे बनाएंगे। अब देखिए, इस तरीके से एक बॉक्स बना लेना है। अगर आप बोट नेक नहीं बनाते हैं फ्रंट पार्ट तो आप इसकी जो गले की चौड़ाई है वो दो से ढाई इंच लीजिए। अब देखिए, इस तरीके से हम शेप बना लेंगे। हल्का सा वी शेप देते हुए आपको बना लेना है। यहाँ से देखिए, इस तरीके से हमको शेप बनाना है। इस तरीके से अपना जो शेप है हम बनाएंगे। अब हम इस डिज़ाइन को कट कर लेंगे। अब देखिए, शोल्डर को इस तरीके से हाफ इंच डाउन करेंगे हम। इसको यहाँ से हल्का सा कट कर लेंगे। अब हम इसी के अकॉर्डिंग अपने मेन फैब्रिक को भी कट कर लेंगे। तो देखिए, मेन फैब्रिक को हमने इस तरीके से कट कर लिया है इसी के अकॉर्डिंग। अब हम दोनों पार्ट को तैयार करेंगे। तो सबसे पहले हम एक पार्ट को तैयार करेंगे। देखिए इस तरीके से। अगर आपका फैब्रिक पतला है तो आप उसमें कैनवास का यूज़ ज़रूर कीजिए, वरना आपका जो डिज़ाइन है वो उठने लगेगा। लाइनिंग को मेन फैब्रिक के साथ हम पिनअप कर लेंगे। अब पूरे गले और कमर पे हमको नीचे की तरफ इस तरीके से स्टिच कर लेना है। एक्स्ट्रा फैब्रिक को हमको कट कर लेना है।
अब पूरे ही गले पे छोटे छोटे से कट लगा लेना है हमको इस तरीके से, इससे हमारा जो नेक है वो फिनिशिंग से पलट जाएगा। अपने ब्लाउज़ को हम सीधा कर लेंगे और आयरन कर लेंगे, इससे ये अच्छे से सेट हो जाएगा। तो पूरे ही गले पे हमको कॉर्नर से सिलाई लगा लेना है। साइड से भी हम इसको स्टिच कर लेंगे। साइड से जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है इसको कट करके निकाल लीजिए। तो देखिए इसी तरीके से हमने हमारे दूसरे पार्ट को भी तैयार कर लिया है। अब हम इसमें टक्स डाल के अपने दोनों पार्ट को तैयार कर लेंगे। दूसरे पार्ट को भी हम टक्स डाल के इसी तरीके से तैयार करेंगे। तो देखिए दोनों ही ब्लाउज़ में हमने टक्स डाल के तैयार कर लिया है। अब हम इसमें डिज़ाइन बनाएंगे। तो देखिए हम इसमें बैंगल की सहायता से डिज़ाइन बनाएंगे। अभी ये बैंगल वाला जो डिज़ाइन है वो काफ़ी ज़्यादा ट्रेंड में चल रहा है और अच्छा भी लगता है पहनने पे। तो इस तरीके से हम बीच के सेंटर में इसमें बैंगल लगाएंगे। इस तरीके से हमने एक फैब्रिक लिया है, इसकी जो लंबाई है वो सिक्स इंच है और चौड़ाई में ये डेढ़ इंच है। तो इसको इस तरीके से हम फोल्ड करेंगे। चौड़ाई इसकी आप ज़्यादा भी ले सकते हैं। तो इस तरीके से हम इसको फोल्ड करके स्टिच कर लेंगे। दूसरे साइड से भी हम इसको स्टिच कर लेंगे। अब बीच के सेंटर से हम बराबर इसको कट कर लेंगे। तो देखिए हमारे पास इस तरीके से दो लूप बन के तैयार हो गए हैं। अब हम इसको बैंगल में स्टिच करेंगे। आप बिना लूप के भी बैंगल को इसमें स्टिच कर सकते हैं, पर हम इसमें लूप लगाएंगे। तो देखिए ये हमारा बैंगल है, इसमें हम इस तरीके से लूप को स्टिच करेंगे। दोनों साइड से हमको लूप को इसमें स्टिच कर लेना है और इस तरीके से हम इसको स्टिच करेंगे। देखिए तो देखिए लूप को पहले हम स्टिच कर लेंगे। दूसरे लूप को भी हम इसी तरीके से स्टिच करेंगे। अब इस लूप को हम अपने ब्लाउज़ में इस तरीके से रख के ऊपर से स्टिच कर लेंगे। हमने अपनी डिज़ाइन में पतला बैंगल यूज़ किया है। अगर आप इसमें मोटा बैंगल भी यूज़ करना चाहें तो कर सकते हैं, उससे भी आपका डिज़ाइन अच्छा लगेगा। एक्स्ट्रा फैब्रिक को इस तरीके से कट कर लेंगे हम। अब दूसरे साइड भी हम इसी तरीके से स्टिच कर लेंगे।
तो देखिए फ्रेंड्स, हमारा जो ब्लाउज़ का डिज़ाइन है वो बनके तैयार हो गया है। इसका फ्रंट पार्ट मैं आपके साथ जल्दी शेयर करूँगी। तो फ्रेंड्स, आपको आज का ब्लाउज़ का डिज़ाइन कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर।